यह जो concept है बहुत बहुत मतलब इस पर बार बार कोशिन पुछा जाता है प्यारे बच्छों सॉल्व करने की कोशिस करो वीडियो पॉच करो कहता है चार्ज प्लस क्यू और माइनस क्यू प्लेट पॉइंट एंड बी ए कहा है देखो तो हमारे पास दो चार्ज है प्लस क्यू माइनस क्यू एंड बी ए ए है तो इस पे हमारे पास प्लस क्यू है और बी यहाँ है तो इस पे हमारे पास माइनस क्यू है यहां पर मैंने प्लस कैपिटल क्यू रख दिया अब मैं उसको घुमाता हूँ मतलब A से D पर ले गए और आपको पता होगा कि इलेक्टो स्टेटिक में जो वर्क डन हो पाथ पर डिपेंड नहीं करता है तो चाह C से D पर ले जाओ चाह किसी भी पाथ से ले जाओ वर्क डन सेम होगा पाथ इंडिपेंडेंट है बराबर अब इस ट्राइब के कोशन कैसे करते हैं हम लोग बार-बार एक कोशन और एक कॉंसेप्ट यू जो गाए लेक्टो स्टेट में जो वर्क डन है वर्क डन डबलू that system in potential energy चेंज इन potential energy change मतलब क्या potential energy final minus potential energy initial अगर आप इतनी सी बात जानते हो तो ये इस type के जो question है वो इलेक्टर स्टेट में कर लोगे potential energy initial निकाल लो potential energy charge का final situation में निकाल लो गटा दो तो ये question हो जाएगा तो potential energy initially निकालते हैं, initially charge कहां था, C पर था C से, जब C पर था तो ये जो potential energy अगर initially मैं लिकाल तो ये charge plus Q C पर था, तो C पर था तो एक charge यहां है एक charge यहां है एक charge यहां है, यहां कोई charge नहीं है, तो ये जो system था वो मुझे कुछ ऐसा दिख रहा था एक बार मैं आपके लिए बना देता हूँ A, B, ऐसा कुछ एक minus plus Q यहां है plus capital Q यहां है और ये minus capital Q यहां है देखो, ये semi circle है ये question में बता जा रहा है इसका मतलब बे हुगा कि ये radius है, और ये पूरा midpoint है, तो ये पूरा 2L है, तो radius की value L के equal आजाएगी इसका मतलब C B और B D L के equal है, बराबर है तो ये L आजाएगा और ये भी L आजाएगा तो ये initial situation है charge का अब potential energy कैसे लिखते है दो charge के बीच K, Q1, Q2 उनके बीच का distance are depending with sine, plus या minus, तो आब मैं पहले potential energy लिखता हूँ तो कितने pair बने, तीन pair बने पहला pair है, plus Q और plus capital Q के बीच तो आजाएगा, K small Q, capital Q L, बराबर है, दूसरा pair बना, plus capital Q, minus capital Q तो minus K, small Q capital Q L, बराबर है तीसरा pair बना plus Q और minus Q के बीच, तो ये आजाएगा minus K, Q as far over 2L, this is the initial potential energy, अब अगर initial potential energy इतना है तो इसको हम लोग solve कर लेते हैं plus K Q, ये इसको खतम कर दिया तो initial potential energy जब यहाँ पर था, तो वो आजाएगा, minus K Q square over 2L, इसको ऐसे हम लोग रहने देते हैं, this is the initial potential energy अब final potential energy कितना है, जब ये चार्ज है, ये वाला चार्ज है, डी पॉइंट पर आ गया, डी पॉइंट पर आ गया, मतलब situation कैस कुछ ऐसा भी कहेगा, बना देता हूँ आपके लिए, आप मन भी इसको समझ सकते हो, डी पॉइंट यहाँ आ गया, और B पर B है, तो माइनस की यहीं रह गया गया, और ये प्लस की गया, ये L है, ये L है, और ये L है, बराबर है, तो फाइनल पोटेंशियल एनर्जी अगर मैं लिखू हूँ, तो अब देखो कितने पेर बने, तो फाइनल पोटेंशियल एनर्जी अगर लिखोगे, तो एक पेर तो प्लस और माइनस की के बीच, स्कॉायर ओवर टू यह वाला पेर हो गया एक पेर इसके बीच बना माइनस क्यूव कैपिटल क्यूव के ओवर एल और एक पेर इन दोनों के बीच बना तो यह प्लस के इसमाल क्यूव कैपिटल की ओवर धिरी यल जब भी पुटेंचल एनर्जी दिखता हूं तो मैं साइट जरूर consider करूंगा तो यहां से अगर मैं इसको solve करता हूं अब हमें क्या निकालना work done work done कैसे निकालते हैं change in potential energy तो work done w is equal to potential energy final minus potential energy initial तो final वाले में से initial घटा दो मतलब मैं माइनस sign लगा दोगे तो यह plus हो जाएगा और plus k q square 2l यह इसको खतम कर देगा तो finally जो work done आजाएगा घटा दोगे वो इसमें से 3 से multiply कर दो तो 3 से multiply करने के बाद minus 2 k q capital q upon 3l this is the final solution तो देखो इसमें से कौन साफशन माइनस को खतम कर दिया मतलब माइनस q capital q is equal to 6 pi epsilon naught and this is the final solution तो देखो इसमें से कौन साफशन माइनस q के 6 pi epsilon naught यह कभी सही नहीं हो सकता अब यहां से option चेक करो यह गलत है यह भी गलत है वैसे भी यार देखो माइनस आ रहा तो यह सही है प्लस नहीं आएगा गटाने पर जो sign होगा मैं वहीं consider करूँ